क्रिकेट की इंसाइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बैल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें क्रिकेट की एक्स्क्लोसिव खबरें IPL को चका चौंद भरी लीग कहा जाता है और दुनिया भर के क्रिकेटरस इसमें खेलना चाहते हैं मगर इसका एक दूसरा पहलू ये भी है कि IPL में कई खिलाडी ऐसे रहे जो वन सीजन वंडर रहे और उसके बाद उन्हें ऐसी गुमनामी मिली के जिन्दगी काटना तक मुश्किल हो गया तो ऐसे ही एक खिलाडी के बारे में आपको बताएंगे जो कभी IPL में स्टार था लेकिन अब खेतों में मजदूरी करने को मजबूर है तो आप भी इस पर कमेंट जरूर करें IPL 2009 में राजस्तान रॉयस के लिए डेब्यू करने वाले कामरान खानी सबसे अलग है उतरप्रदेश के आजमगर में छोटे से गाउं से आने वाले कामरान ने पढ़ाई छोड़कर मुंबई में रहकर क्रेट खेलने की ठानी और एक कलब के लिए खेलते वे राजस्तान रॉयस की टीम ने उन्हें देखा तो IPL के दूसरे सीजन में राजस्तान ने कामरान को अपने टीम में ले लिया और वो रातो रात मशूर हो गए कामरान ऐसे प्लेयर थे जिन्होंने कभी फर्स क्लास या रणजी मैच नहीं खेला और वो सीधे IPL में एंट्री के बाद छागे उन्हें दुनिया के बड़े-बड़े प्लेयर्स के साथ खेलने का मौका मिला कामरान तब राजस्तान के कप्तान शेन वान के खासे भरोसे मन थे कामरान ने IPL के 2009 सीजन में 11 विकेट लेकर क्रिकेट पेमियों के बीच अपनी जगा बना ली यही नहीं कामरान ने धोनी का विकेट लिया और सुपर ओवर में क्रिस गेल की भी गिलियां उड़ा दी थी लेकिन शांदार बॉलिंग को लेकर कामरान के एक्शन पर सावार उठने के बाद बॉलिंग एक्शन को रिपोर्ट कर दिया गया और उन्हें दो हफते तक रिएब पर जाना पड़ा हलंकि उन पर बैन नहीं लगा लेकिन रिएब के बाद उनका एक्शन चेंज हो गया इसके बाद कामरान खान कभी उस तरह की बॉलिंग नहीं कर पाई जैसा उन्होंने डेब्यू आईपियल मैचों में किया था जी रहें वो खेतों में वक्त बिताते हैं और अभी भी क्रिकट खेलने के मौके ढूंडते रहते हैं लेकिन अब कोई भी टीम उनमें इंट्रेस्ट नहीं रखती तो आईपियल के इस डाक साइट पर आपका क्या कहना है कमेंट जरूर करें अब आप हमारे और भी एक्साइटिंग और इंट्रेस्टिंग शॉर्ट वीडियो लाइक एप पर भी देख सकते हैं अब फ्लेम मीडिया लाइक एप पर भी मौझूद है